Hi friends, welcome to my channel. तो ये है dabeli. तो बेसिकली dabeli बहुत ही फ्लेवरफुल होता है, इसमें खट्टा मीठा तीखा सबका स्वाद आता है। तो इसके लिए कुछ बेसिक प्रिपरेशन पहले से करके रखना होता है। तो चलिए देख लेते हैं हमें क्या-क्या लगता है। तो फर्स्ट मसाला बनाना है, तो उसमें मैंने एक चम्मच सौंफ डाला है, दो चम्मच नारियल का बुरादा डाला है, एक चम्मच जीरा डाला है, दो चम्मच गोटा धनिया डाला है, छः से सात काला मिर्ची डाला है, एक तेज़पत्ता डाला है, पाँच लौंग डाला है और तीन से चार मैंने यहाँ पे गोटा लाल मिर्च डाला है। तो पहले ये सारा खरा मसाला को हमें रोस्ट कर लेना है। उसके बाद मैं इसमें जो भी पाउडर वाला मसाला डालना है वो डालूँगी। तो फर्स्ट इनको अच्छे से लो फ्लेम में आपको रोस्ट कर लेना है, जब तक इनसे एक अच्छा सा अरोमा ना आने लगे तब तक। तो देखिए कलर भी चेंज हो गया है। तो अब फ्लेम को मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। फिर मैंने इसमें वन टेबल स्पून चीनी डाला है, वन टीस्पून ब्लैक सॉल्ट डाला है, वन टीस्पून ड्राई अमचूर पाउडर डाला है, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाला है, फिर हाफ़ टी स्पून हल्दी, half teaspoon dry ginger powder और हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे दालचीनी का पाउडर डाला है। अगर आपके पास सूखा हुआ अदरक है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो और गोटा दालचीनी है तो उसका भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास नहीं था तो मैंने पाउडर का यूज़ किया। अभी पहले वाला जो मसाला मैंने रोस्ट किया था वो गर्म है, तो उसी के साथ आपको इसको मिला के रोस्ट कर लेना है। फिर इसको ठंडा करने के बाद आपको इसको पीस लेना है। तो इसको पूरा पाउडर जैसा बना लेना है और ये जो पाउडर बनेगा इसको आप आराम से वन मंथ के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो देखो हमारा पाउडर बन के रेडी है। तो इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इसके बाद हम बना लेंगे मसाला पीनट। तो उसके लिए हमें रोस्टेड पीनट का ज़रूरत है, तो मेरे पास नहीं है तो फर्स्ट मैं पीनट को रोस्ट कर रही हूँ। अगर आपके पास रोस्टेड पीनट है तो आप डायरेक्ट उसका यूज़ कीजिए। तो यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम रखना है आपको और पीनट को रोस्ट कर लेना है। तो आपको चेक कर लेना है कि रोस्ट हुए कि नहीं। देखिए छिलका आराम से निकल रहा है। तो अब ये रोस्ट हो गए हैं तो फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको थोड़ा ठंडा करके इसका सारा छिलका को रिमूव कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे कढ़ाई लिया है, उसमें एक चम्मच कुकिंग ऑयल डाला है। ऑयल को हल्का गर्म कर लेंगे। उसके बाद जो पीनट को रोस्ट करके रखा था वो इसमें मिला लेंगे और लो फ्लेम में आपको पीनट को ऑयल के साथ रोस्ट करना है। तो टू थ्री मिनट्स लगेंगे रोस्ट होने में और फ्लेम लो ही रखिएगा, हाई फ्लेम में रख करेंगे तो पीनट जल जाएगा। तो इसको रोस्ट कर लेने के बाद इसमें हमको मसाला डालना है। तो हमने जो dabeli masala बनाया था वो डालेंगे वन टीस्पून और हाफ़ टी स्पून चाट मसाला डालेंगे। और नमक हमने मसाला में ज़्यादा नहीं डाला था तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल लेना है। तो तकरीबन मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून नमक डाला है। तो इसको मिला लेना है।
एक मिनट और इसको आपको कुक करना है। तो ये बंद करके रेडी है। तो फ्लेम को बंद कर देंगे और ये पीनट को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम बनाएंगे चटनी। तो इसमें दो तरह का चटनी यूज़ होता है, एक खट्टा चटनी, एक तीखा चटनी। तो खट्टा चटनी इमली का बनता है और तीखा चटनी लहसुन और लाल मिर्च का। तो हम बना रहे हैं तीखा चटनी। तो उसके लिए मैंने 25 ग्राम लहसुन लिया है और 8 से 10 मैंने गोटा लाल मिर्च को भिजा दिया था पाँच मिनट के लिए ताकि वो सॉफ्ट हो जाए। अब इनको मिक्सी का जार में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब मैंने इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला है और आधा चम्मच नमक डाला है। आप नमक कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो इसको पीस लेना है। तो आधा पीसने के बाद मुझे अचानक से याद आया कि आज मेरे पास नींबू नहीं है, तो मैंने यहाँ पे खटास के लिए टमाटर डाल दिया है। अगर आपके पास नींबू है तो आप टमाटर को स्किप कर सकते हो। तो टमाटर के साथ भी इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो अभी चटनी बन करके रेडी है, इसको बाउल में निकाल लिया है मैंने। और इस चटनी को आप रोटी वगैरह के साथ भी खाओगे तो काफ़ी टेस्टी लगता है। अब आलू का मसाला बना लेना है। तो जिसमें मैंने पीनट का मसाला बनाया था, मैंने वही कढ़ाई ले लिया है। अब मैंने इसमें डाला है चार चम्मच कुकिंग ऑयल और ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बॉइल्ड मैश पटेटो। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का एट पटेटो को बॉईल किया है और उसी को यूज मैश कर लिया है और उसको मैंने अभी तेल में डाल दिया है। और ये तेल के साथ आपको आलू को वन मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। तो अच्छे से इसको पहले रोस्ट कर लीजिए। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी इमली का चटनी। तो इमली का चटनी मैंने इस वीडियो में बनाना नहीं सिखाया है क्योंकि मेरे पास पहले से बना हुआ था। अगर आपको जानना है मैंने इमली का चटनी कैसे बनाया है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं ज़रूर आप लोग के लिए वीडियो अपलोड करूँगी। तो इमली का चटनी मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून डाला है और थ्री टेबल स्पून dabeli masala डाला है, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाला है और एक चम्मच नमक डाला है। तो इन सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला लेना है। तो ये dabeli का मसाला जो होता है हल्का सा गिल्ला गिल्ला सा होता है। तो इसमें मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून पानी का यूज़ किया है। अगर आपको लगे तो आप ज़्यादा का भी यूज़ कर सकते हो। तो मेरा ऑलरेडी मसाला थोड़ा सा गिल्ला ही था तो मैंने कम पानी डाला है। उसके बाद मैंने टेस्ट किया तो मुझे इसमें नमक कम लगा तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून जितना नमक और डाला है और इसको अच्छे से मिला लिया है मसाला में। तो मसाला बन करके रेडी है। तो ऐसे गिल्ला गिल्ला सा मसाला बनाना है आपको dabeli के लिए। तो अब इस मसाला को प्लेट में अच्छे से सेट कर लेंगे। तो आप उसी हिसाब से बर्तन या प्लेट जो भी ले रहे हो वो लीजिए कि आपका मसाला उसमें अच्छे से सेट हो जाए। तो इवनली स्प्रेड हो गया है। अब इसके ऊपर हमने जो मसाला पीनट बनाया था वो इसमें स्प्रेड कर देंगे। तो अच्छे से भर करके स्प्रेड कर देना है। तो मसाला पीनट से इसमें एक अच्छा सा क्रंच आएगा। इसके बाद इसके ऊपर हम कच्चा प्याज स्प्रेड करेंगे। तो बारीक काट करके कच्चा प्याज लेना है, उसको अच्छे से इसमें स्प्रेड कर लेना है। तो dabeli में कच्चा प्याज का ही यूज़ होता है। जब मसाला बनाते हैं आलू का उसमें हमें प्याज नहीं डालना होता है। तो अब सब चीज़ बन करके रेडी है। अब असेंबल करने की बारी। तो हमने यहाँ पे पाव लिया है। तो अगर आपको इसको बड़ा साइज़ में पाव मिले तो आप वो भी यूज़ कीजिए तो ज़्यादा बेटर है, आप इसमें आराम से स्टफ़ कर सकते हो। ये मैंने छोटा साइज़ का पाव यूज़ किया है, मुझे यही मिला।
तो इसको आपको कट करना है, लेकिन दो पार्ट में कट नहीं करना है, एक तरफ जॉइन रखना है, बाकी तरफ से इसको कट करना है। तो ऐसा पॉकेट जैसा बना लेना है। उसके बाद जो हमने चटनी बनाया था लहसुन का, वो इसमें आपको लगाना है। तो मैंने थोड़ा सा बाटी में अलग लगा लिया है कि ताकि सब ब्रेड का ना हो जाए, अगर ब्रेड का उसमें रह जाएगा तो जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो आपको ऊपर और नीचे दोनों की तरफ इसमें ये लहसुन का चटनी लगाना है। तो ज़्यादा तीखा पसंद है तो ज़्यादा लगाइए, नहीं तो नॉर्मल ही लगाइए, क्योंकि ये चटनी सच में बहुत तीखा होता है खाने में। तो अच्छे से लहसुन का चटनी को लगा लेना है। इसके बाद एक चम्मच लेना है और ये मसाला जो हमने आलू को बनाया है वो पाव में स्टफ़ कर लेना है। तो dabeli का मतलब ही यही होता है कि भर भर के मसाला फिल किया जाए पाव में, उसी को dabeli कहते हैं। तो आपको एकदम अच्छे से इसमें स्टफ़ करना है। तो फर्स्ट मैंने एक पार्ट बनाया मतलब रखा है, उसको अंदर की तरफ अच्छे से स्टफ़ कर लिया है। फिर थोड़ा सा इमली का चटनी, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पीनट और थोड़ा सा प्याज डाला है। फिर सेम चीज़ रिपीट करना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और आलू लिया है और एक और लेयर इसी तरह से लगा लेना है। तो इसको भी अच्छे से फिल कर देना है अंदर की तरफ पुश करते हुए, और जितना आपको लगे उतना मसाला इसमें डालिए और हर तरफ अच्छे से फिल कर दीजिए। और सेम प्रोसेस को रिपीट कीजिए, थोड़ा सा चटनी लगा दीजिए और चाहो तो ऊपर आप पीनट और प्याज लगा सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। तो मेरा पाव छोटा था तो मेरा दो ही लेयर मैंने लगा पाया। अगर आपके पास बड़ा पाव है तो आप कोशिश कीजिए तीन लेयर लगाने का। तो दूसरा भी इसी तरह से बना लेते हैं। तो आपको इसको कट करना है पॉकेट जैसा और फिर चटनी लगा लेना है दोनों तरफ। तो आप अपने हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए ताकि अच्छे से खुल जाए और टूटे नहीं। तो चटनी लगाने के बाद सेम आपको मसाला लेना है, उसको अंदर की तरफ पुश करते हुए इसमें स्टफ़ करना है। तो इसमें आप जितना हो सके उतना मसाला स्टफ़ कीजिए। फिर चटनी लगा लेना है, पीनट लगा लेना है और वही प्याज लगा लेना है और वापस सेम आपको मसाला इसमें लगा लेना है। तो इसी तरह से मैं सबको बना करके रेडी कर लेती हूँ। फिर बारी है इसको कुक करने का। तो इसको ऐसे लगा लेना है और जब बंद करें तो हल्का सा प्रेस कीजिए, एकदम मत दबा दी दबाइएगा वरना सारा मसाला बाहर आ जाएगा। एकदम बस ऐसे हल्के हाथों से इसको क्लोज़ कीजिएगा, आराम से ही पैक हो जाएगा। बस इतना ही, बहुत ज़्यादा मत दबाइएगा। तो अब ये रेडी है। तो बाकी भी मैं इस तरह से बना लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे बना लिया है। अब इसको कुक कर लेते हैं तवा में। तो बटर के साथ इसको कुक कीजिएगा, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, तेल के साथ मत कीजिएगा। तो अच्छे से आपको बटर यूज़ करना है इसमें। तो बटर नीचे पहले मैंने पैन में, मैं तवा में लगा लिया है और मैंने यहाँ पे dabeli रख दिया है इसके ऊपर।
और ऊपर की तरफ भी आपको बटर लगा लेना है। तो इसको बटर से ही कुक करना होता है। तो आपको दोनों तरफ से इसको गोल्डन ब्राउन होने तक बेक कर लेना है और फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा, हाई फ्लेम मत रखिएगा। तो दोनों तरफ से इसको ऐसे पलटते हुए बेक कर लेना है। तो इसको फाइव मिनट्स लग जाते हैं दोनों तरफ से अच्छे से बेक होने में। तो अब ये बंद करके रेडी है, इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो अब इसको सर्व करने से पहले इसमें एक लास्ट स्टेप करना है, तो चलिए वो स्टेप भी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे महीन सेव लिया है। तो इस सेव से dabeli के साइड में आपको ऐसे कोट कर लेना है, तो ये आराम से स्टिक हो जाते हैं। अगर सेव स्टिक नहीं हो रहा है तो इसका भी उपाय है, चलिए वो बता देती हूँ। तो dabeli ले लीजिए और इमली का चटनी ले लीजिए और साइड में लगा लीजिए। तो थोड़ा थोड़ा साइड में लगा लीजिए और इसके बाद इसके ऊपर सेव स्टिक कीजिए, आराम से हो जाएगा। तो मेरा dabeli तो बन करके रेडी है, मैं तो इसको एंजॉय करने वाली हूँ। आप भी इसको बनाइए और इसको एंजॉय करिए। सच में खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें जो भी फ्लेवर्स आते हैं ना, काफ़ी अच्छा लगता है, खट्टा मीठा तीखा, तो मज़ा आ जाता है खा करके। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching. Please like, share and subscribe. Bye bye.